वाईखुजी का खालसा वाईखुजी की पते संजद जी असी साड़ा चैप्टर चल रहे हैं सी शबद गूर पीरा देविचों की नाम कि में जपना है इस चैप्टर अजे कंप्लीट नहीं होया थोड़ा जा पिछ्छे तो शुरू करके फिर अगे चल रहे हैं संद बाबा सेवा सिंग जी ने तंतन साहिब गुरू ब्राण सेब जी देविचों बाणी दे एक्जाम्पल्स लेके सानुसम्जान दी कोशिश किती है शॉर्ट दे विच पिछों दी कॉंटीनिव कर रहे हैं संद जी कि संद बाबा सेवा सिंग जी लिख देयान के साड़ी सूर्थ भी सूखम है और शबद भी सूखम है दोना दा आपसी मेल करना है मेल कराण लई शबदी तुन है जी आपां गुरू शबदी तुन नू बोलके बुला रही जा स्वासानाल प्रगट कर दे हां उस निकल रही तुन दे विच त्यान नू जोड़ना है जदो तुन दे विच त्यान जुड़ गया समझो गल बढ़नी आरंब हो जावेगी ए आंसर है कि नाम किमे जपड़ है गुरू नानक पात्षाजी दा फुर्मान है तुन मैं त्यान त्यान मैं जानेया गुर्मुख अकात कहानी जे तुन दे विच त्यान नहीं जुड़दा फिर समझो सुर्थ अजे बाहर मुखी पटक रही है सुर्थ दा शबदनाल मेल नहीं हो रहा जिन्नाचिर सुर्थ दा शबदनाल मेल नहीं हुंगा उन्नाचिर माई की बंदन नहीं तुटदे शिरी गुरू नानक देव जी जोड़ी साखि नमाज पढ़ं वाली काजियत नवाब वाली वो साखि दे राही मी सानू एही समझाया कि त्यान जड़ा है वो पक्ति दे विच लीन होना चाहिए साइब श्रीगुरू रामदास जीदा फुर्मान है कि जे त्यान बाहर मुखी है सूर्थी किते बाहर पटक दी है मुव इचों पामे कोई नौ व्याकरन छेश शास्तर अते होर तार्मख ग्रंथ रटी जावे इस तरह निरा उचारन करन नाल मेरा मालक प्रहू परसान नहीं मालक दी दर्गा विच किमे प्रवान की प्रापत हुंदी है सद्बू अर्जन देव जीदा फुर्मान है स्रमनी सुनियां रसना गई है हिर्दैत याई सोई करन कारन सम्रत स्वामी जाते बिर्थाना कोई संद्पाबा सेवा सिंग जी केंदेहन के इस दी अगर डूंगी विचार कीती जावे ताओ केंदेहन की साधियां अक्खा वेख दियां नहीं वेख दियां अक्खा नहीं वेख दियां वेखदा कौन है त्यान वेखदा है कान नी सुन दे सुन दा त्यान है जुबान बोल नहीं है बोलदा त्यान है इस दा एक्जामपल देखे उना ने दस्या है कि जे दो चार लोग बैठके गल्ला बातां कर रहे हन विच्छों कोई एक बोल पेंदा है कि किरपा करो तुसी जो गल कह रहे हैं सी उनू दुबारा कैंट दिखे चल करो मैं सुनेया नहीं क्यों क्यो दाहूद सुनना सी तो सदे नित दी करेया नू चलौन वाला त्यान ही है त्यान तो बिना पर्णा जप्ना बॉता सार्थक नहीं तद ही बाबा कभीर जी किता है क्या पढ़िये क्या गुनिये क्या बेद पुराना सुनिये पढ़े सुने क्या हुई जो सैज ना मिलेव सुई हरका नाम ना जपस गवारा क्या सूचें बारंग बारा तंतंसाहिप शिरीगुरू अर्जन देश सहब जी फिर्मान कर दे हन पाठ पढ़ेओ और बेद साधे पंच जनास्यों संग न चुटके ओ अदिक अहंग बुद बादे प्यारे इन बिद मिलन न जाई मैं किये करम अने का त्यान तों बिना तां पड़-पडगड़ी लदी हैं पड़-पड़ यह साथ पड़-पड़ बेड़ी पाई हैं पड़-पड़ गड़िए और हो मैं चक्नाचाँ सुसंगत जी हुणगे कांटीनियू कर दे हां के गुरू दी अगवाई विच पड़नू ही सार्थक बनोना है पड़नू चक्ड़ा चाक नहीं बनोना सार्थक बनना है इक मन चित पाइदी किर्याद्वारा जिवें श्रीगुरु अमर्दास जी ने सो सिम्रन कर स्वाल बन जानदा है पाद्शा कि मैं जपां कोई जुक्ती दसो सिम्रन करन धा टांग दसो साथगुरु किर्पा करके नाम त्यांडा सार्थक रस्ता दस्रेहन के हे मन इतागर चित हो के प्रभूते प्यार चाने जी आप चित हमाई कौन हो स्वाल सि के किस्ट्रा नाम जप़्याजाए साथगुरु किर्पा करके नाम त्यांडा सार्थक रस्ता दस्रेहन के हे मेरे मन इक अगर चित हो के प्रभूते प्यार विच Charlotte हरी परमेशर जी नू तिया, हरी परमेशर जी विच बहुत बहुत वड़ियाईया हन, ओ मालक तेरे, एक मन एक चित पाए दी विर्थी उते तरुट के, तनू लोग पर लोग दिया वड़ियाईया बक्षिश कर देवेगा, अते सारिया वड़ियाईया दे के, मुड़ प्षेत पाई हार्कियां सदा सदा वड़ियाई काई सदा को सड शरीक तरियां दा सवाओ है RJ 500 शिरी और तवां है अ कि श्तूर शरीराद आश्रत हो चुक्ते हां नामवôm सपिन दी जुकती साथ गुरां दे पासों नी पुछदे सगों श्रीर तारियां पास जाके नाम जपंडियां उक्तियां जुक्तियां टंग परीकें कुछ दे हां उनने वी बोताद विच खुद नाम जपदी कमाई ता नहीं किती उन्दी सुने सुनाए जा पुराणे ग्रंथ पढ़के कई वरी जग्यासुनू गरत रस्ते पाधन दे हन जिनने बंदे उनने ही रावली गल बंड जांदी है जिस करके जग्यासुनू नाम प्रैणी प्रैण दे दिन्दा है कोई दे आरी अपने सत्न गुरुड यां कल्पत फोट वाई थे आन तरन ली जग्यासवानू प्रेणना दे जिनने बंदे उनने मत वली गल बनी होई है पर असी गुरू अगवाई उपर प्रोसा नि कर दे जो विदी जो अगवाई तारनी बाण जाईए फिर सानु जरूर सफलता प्रापत हो जावेगी हमेशा सिम्रन करन लगया गुर्बानी पढ़न लगया तुन में त्यान त्यान में जाने आ गुर्मुख अकत कहानी दी गुरू अगवाई जरूर त्यान मिच रखनी चाहिए है शिरीगुरु अर्जन देव जी ने परमेशर जिनूत्याण दी प्रेदणा दिती है हे मनुक तू हरी परमेशर जिनूत्या हरी नूत्यान नाल तू संसार संबंधर तो पार उतर जावेंगा पर ता समय जावेगा जे तू संकलपा विकलपा नु मार के हिकागर Arist do करेंगा गुरु पाठ्षा जीदा फुर्मान वाचिये रे नर इन विद पार पराए त्याये हारजियो होए मिर्तक त्याग दूज्जा पाओ प्रभु प्रमेशर जीदा सिम्रन कर दियां किस दा त्यान तरना है जो सर्बत्र थावाते सर्बत्र जीवा विच परिपूरन हो के रम्या होया है मंत्रंग राम राम नामंग त्यानं सर्बत्र पूरन है जो सर्बत्र पूरन है उसदा कोई चक्र चेन नहीं है ना उसदा कोई वरन पेख है ना जात ना पात ना उसदा कोई रूप है ना रंग ओता अचल मूरत अनपाव प्रकाश है जिसनु दसमें गु नाल अप्माँ अपेद होना है वो कैसा है चक्र चहन और बरन जात और पात नहिंजे रूप रंग और रेक पे को कहना सकत के अचल मूरत अनपव परकास अमितोज कहिद रहा है के सारे गुणावाली हस्ती नू गुर्बाणी विच पार ब्रम दा नाम दिता है सद्गू अर्जन देव जी जैत्सरी दी वार विच नाम जपन अते त्यान तरद दी प्रेणा देंदे होई फुर्मान करदे हन जड़े रसनानाल हरी प्रमेशवदा नाम जपदे हन कन्नाना गुर्बाणी ते नाम नु सुनदे हन अते पार ब्रम प्रमेशवदा त्यान तरदे हन में आउना दो बलिहार जादा हन सत्गुरु जीदा बचन है रसना उचरंत नामंग स्रम्णं सुनंत शबद अम्रितै नानक तेन सद गलिहारंग जिना त्यान पार ब्रम्ण जीदा फिर्मान जो अकाल उस्तद विच अंकित है पढ़ लए त्यान तरंदा मसला हल हो जावेगा जिस निरंकार नू ब्रम्मा नारद रुमना रिशी वरग्याने मिलके त्याया है जिस्दा पेद जिस्दा अंत बेदा आते मुसल्मानी कतेबाने मी नी पाया सारे उस निर पेद नू टोलदे हार गये हन शिव जी इंद्र अते बड़े बड़े रिशी मुनियाने मी उस दा पेद नी पाया सनक सनंदन सनातन सनक कुमार वरगे चिनंग जीनियान मी उस दा आंतनी लब्या ऐसे अमितोज बल वाले निरंकार दा त्यां तरो जिस दा बल सबना उत्ते चाया हुया है सद्गुरु गुर्गोबिन सिंग जीदा फुर्मान पढ़िये नारद से चत्रानन से रुमना रिख से सब हुमे लगायो वेद कतेम ना पेद लख्यो समहार परे परहाथ ना आयो पाए सके नहीं पार उमापत सिद सनात सनंतन त्यायो त्यान तरो त्यान तरो तहको मन में जहको अमितोज सब्य जग चायो त्यान तरो तहको मन में जहको अमितोज सब्य जग चायो दस्वे पाद्शाजी ने सवियां दी बाणी विच त्यान तरनली होर्स पष्ट किता है के त्यान किसना धरना है साथ गुरुची सारे देव त्यान्दा जिकर करके अकीर परमेशर पार्व्रम लिए त्यान तरनली प्रेदना दूं देव liberté है कोई ब्रह्मानों रभ मन्न के उससा धाथ त्यान त्यान हे मूरक मन एक वारी नहीं हजारा वारी विचार के वेखला एनना विचो किसे ने वी अंत समय साथ नहीं देना तैनू सब छड जानगे एस लई उस परमेशर दा त्यान ही देविच पक्ता कर उस दा त्यान तर जो पिछे सी फून है अते अगा सदा वास्ते वी होवेगा सवये पात्षाई दस्मी देविच तांतन रसम पात्षा साइक श्री गोबिन सिंग जीदा फरमान है कोव दिजेश को मानत है और कोव महेश को एश बताय है कोव कहे विश्नों विश्नाइक जाहे पजे अग ओग कटे है बार हजार बिचार अरे जड़ांत समय सब ही तज जै है ताही को त्यान प्रमान ये जो थे अब है और आगे उ हवे है बचित्त नाटक देविच साहिब लिख दे हन ना त्यान आन को तरों ना नाम आन उच्रों परम त्यान तारियंग अनंत पाप तारियंग परम त्यान तारियंग अनंत पाप तारियंग इस सारी विचार लिखन तो पाव है, सन्द्रबाब सेवा सिम जी कहा रहिए हन क्योंकि साधे गुरु नानक पाद्शाजीदा वी गुरु शबद ही सी साथ गुरु जी ने गुरु सिखा नूमी शबद गुरु दे लड़ लाया है शबद विच त्यान लोना है त्यान सुनन ना लगणा है त्यान सुनन ना लगणा है पिर गुरु नानक पात्षाजी दा फुर्मान पढ़ लिए कि सुने आई लाग गया सैज प्यान जे सिख्यार्थी बढ़ना है जो तो शबद विच प्यान लाग गया शबद ब्रहम दा रूप है समझो ब्रहम नाल संपरक जुड़ गया शबद गुडवाणी नू शबद नाम नू आप ही जपना है आप ही सुनना है बहुत सरल ते सौका टांग साथगुरु जी ने प्रभु नाल जुरंदासा नू बक्षिश किता है शब्रु शिरीगुरु अर्जन देव जी ने प्रभु प्रमत प्रभु प्राब्ति दा अपणा निजी अनुपव गृबाणी मिच निरूपन किता है उसतों अगवाई लईये साथपुरू जी प्रभू प्राप्ति वास्ते गुर्मत दे चार अंगा दे पैरा देंडी तकीद कर दे हूं पहला है रसना दे नाल प्रभू प्रमेशर जी दे नामदा जाप करना दूजा है जिस प्रमातमा दा जाप जाप रहे हैं उस नाल प्यार करना पहला है रसना नाल प्रमात्मा दे नाम दा जाप करना दूजा है उस जिजा नाम जापरें उस नाल प्यार करना तीसरा गुरू दे उपदेश नू चित विच द्रड करके उस दी कमाई करनी उपदेश दी कमाई करनी चोथा है संसार विच फसे हुए जंजाली वेडे माननू संसार नलों तोड़के निरंकार नाल जोड़ना जड़ा गुरु प्यारा श्री गुरु अर्जन देव जी दे उपर लिखे हुकम अनुसार नाम ते आउन दे चारे अंगां दे पूरा पैरा दे के नाम दी कमाई करेगा उस दी सुर्थ निरंकार नाल अवश जोड़ जावेगी आप जी दा फुर्मान है गोबिंद गोबिंद कार हां हर हर मन प्यार हां भाई ग्राप्ति दा अपना निजी अनुपव गुर्बाणी मिच निरूपन कीता है आपने गुर्मत दे चार अंगां के पेरा देंडी केती है प्रफला है रसना नाल प्र्भू प्रमेशजी दे नाम दा जाप करना रसना नाम जपना दूसरा जिसनी नाम प्रयां उस परमात्मानाल प्यार करना तीजा गुरु दे अपदेश नू चेत विच द्रड करके मान अंदर द्रड करके उस अपदेश दी कमाई करनी चोथा संसार वीच फसे होए अपने मन नू संसार नालो तोड़के निरंकार नाल जोड़ना जिड़ा गुरु प्यारा श्री गुरु अर्जन देर जी रे हुकम अनुसार नाम ते औंडे चारे अंगां ते पूरा पैरा देके नाम दी कमाई करेगा उस दी सुरत निरंकार नाल अवश जुड़ जावेगी आप जिड़ा फुर्मान है गुबिंद गुबिंद का रहां हर हर मन प्यार हां गुर कहया सोचित ता रहां अनसियों तोर फेर हां ऐसे लालन पायोरी सकी जे गुबिंद गुबिंद कर देयां प्रभु दी सिफ्थ सला कर देयां मन सिफथ सला थे प्रभु नामनू सुनंतों आकी होके बार पजंडा जतन करे तद जग्यासिमू की चाईद है उसनू चाईद है कि सत्गुरु जी दा ओट आस्रा लेके गुरु चर्णा मिच अर् अपदेश देके कार रहो रे मन मुगद याने दा उपदेश देके माननाल चगडा माननल सत पाके माननू गुरु शबद सुनन मिच लावे माननाल चगडा करके अपने माननू गुरु शबद सुनन मिच लावे माननाल लडाई कर द्यां एक दिन गुरु दी ओट आस्रे मा गुर्बाणी सुनंदे मारगदा जरूर तार्मी बन जावेगा जग्यासु ने की करना है साइफ गुरु अमरदास जी दा पुर्मान है मानही नाल चगड़ा मानही नाल सत्थ मानही मांज समाए मान जो इच्छे सोल है सच्चे शबद सुवाए गौडी राग विच सत्ता द जिना द्वारा बाबा कभीड जी ने उपदेश बक्षिश कीता है कि यह जग्यासु जनो शुकरवार्दा एही स्रेश्ट उपदेश है जो शुब कर्मानु करके हंकार नी करदा अपने मननल चगड़ा करके इस मननु प्रभु प्रभु नाम विच लॉंदा है उस दे सार करम तरम बरत आग पूरे होगे जानों सुक्रित सहारे सो एह ब्रत चड़े अंदिन आप आप से उलड़ा है अंदिन आप आप से उलड़ा है आज जी जी अधिस माप्टी कारदा मी जी है तिन चार वोड आंके गेने अजी दो कर लो दो कर लो अच्छे ठीक है रहत नाम्या विच्वी खालसे रे करमा प्रती हदायत किती है कि असली खालसा ओ है जो मान रूपी कोड़े ते हर समय असवारी कर रखे जड़ा असवार कोड़े नू अपनी मर्जी अनु सार्ट चलूंदा है ओ अपनी मंजल पे सही सलामत पुझ जन्दा है जिस दी असवारी अपने काबू विच नहीं उन्दी ओ कदे भी अपनी मंजल पे सही सलामत नी पुझ सकदा ऐसे तरह जड़ा खालसा अपने मन ते काबू करके इस पासो प्रभू प्राप्ति दा कम लेंदा है मन नू गुरू अपदेश दे लगाम अनू सार चलांदा है ओ अपने जीवन दी मंजल नू प्रापत करलंदा है जिथे मन प्रभू प्राप्ति दे रस्ते उते चलन लई अड़ी करे ओ थे इस नू एड़ तेड़ करंतों वर्जे खालसा सो जो चड़य तुरंग खालसा सो जो करय नित जंग जड़ा गुरू प्यारा एथे नित जंग तो पाव अपने मन दे नल जंग करंतों है जड़ा गुरू प्यारा गुर्बाणी दी सिख्या द्वारा अपने मन नू एदर उदर पजन तो रोक लेंदा है उस दियां सारियां विशे विकारां दियां वाशनावां खतम हो जांदियां हन उसनों शांती देन वाले अमरिदी प्राप्टी हो जांदी है फिर मन अमरिद मही रास विच मस्त होके प्रभू दे नाम अमरिद नों पी के अनंदित हुंदा है बाबा कबीर जिदा फुर्मान है सोमवार सस अम्रत चरै चाखत बेग सगल विखहरै बाणी रोक्यां रहे दुआर तो मन मतवारू पीवन हार स्याना मनुख ओ ही है जो मन पासों हार खा के पजदा नहीं जड़ा मैदान चाड़के पाजी गया उसने जितता की प्रापत करनी है सो वो उसमू पाजी नाओ दे कलंकत उपमान देनार संबोधन कीता जान्दा है सो पाजी नहीं बढ़ना सूर में बढ़नके मन जीत जग जीत दिकार करनी है स्याना कौन है नाहीं देख ना पाजी है परम स्यान पे है मन नल चगड़ा मन नल लड़ाई कर दियां आप नहीं ठकड़ा मन नू ठकोना है जो दो मन ठक के हार खा गया समझो गल बन गी जड़े इस आशे विच सफल हो जान्दे हन पाई गुर्दास जी उस्तों कुर्वान जान्दे हन हो सद के तिनागुर सिखां बाहर जान्दा वर्ज रहाया एक समय सद्गुरु नानक देव जी दी शरन विच तिन सिखाए जनादा नाओ पाई गुर्दास जी ने प्रिथी मल सैगल रामा डिड़ी लिख्या है सद्गुरु जी दे चरनाविच बेंती कीती पाच्षा जीवन बतीत हो रहा है मौत मेड़े आ रही है जमादा त्रास ब्रॉंदा है पर फेर वी असी दिन रात कम्मादे पार ही तोई जन दे हा ओहो विहार, ओहो पोग, ओहो हर रोज, ओहो वैर विरोध, चगड़े, इर्खा, अद्वैक, खेडानी छड़ गई कोई सुखेंट अंग तरीका दसो ता जो असी वी बिशन दा रूप हो जाईए बिशन तो पाव है परमात्मा कहरे हन के कोई सुखेंट अंग तरीका दसो ता जो असी वी परमात्मा दा रूप हो जाईए शिरी गुल नानक देव जी ने उनना तिन्ना नुसंबोधन करके पुर्मान कीता सैगल, रामा डिड़ी मनुख हर समे रजो तमो सतो गुणादे प्रबावन दी अधीन संसार विच विचरदा है तो अना दे प्रबाव तो बचन लई तुसी तप करो उना बचन कीता पाट्शा असी तप संसारी लोग है ना सानू तप करन दी जाच है ना साड़े पास अना समा ही है गुरु नानक पाट्शा कैन लगे असी तो आनू तिन्ने तरागे तप दास दिन दे हा जड़ा तो आनू सौखा लगे ओ कर लणा तिन्नो बड़े त्यानना साथ गुरु जीदा उपदेश सून रहे सन साइव गुरु नानक पाट्शा कैन लगे सैगल एक तामसी तप है ओ है शरीर नू नंग्या रखना पाला ककर गर्मी सहारनी जालतारा करनिया तूनिया तापनिया पुखे रैना पुठे लटकना एक तामसी तप है ये तप करनाल खेचल ज्यादा चलनी पैंदी है पल्ले केवल रिदियां सिदियां ही पैंदियां पर मेशवदी प्राप्ती अते मंदी शांती प्रापत नहीं हुंगी मेनत ज्यादा फाल काट प्रापत हुंगा है दुजा तप है राजसी श्रीर दे इंद्रियानू मंद वाश्नावां तो रोकणा अखानू मांद रिष्टी वल्लो वर्जणा कन्नानू निंद्या इर्था ग्रेश्ट यां गल्ना सुनन तो रोकणा हत्थानू बुरे करंबलो हटाणा पैरानू माडे पासे तुरंतो रसनानू पौडे फिक्के बचं चूट तो साथ बोलन तो र नाम जपन दा काम लेना हथानाल सेवा करनी पैरानाल साथ संगत वीच जाना श्रीर नों हमेशा अग हित पो गांवलों वर्जी रखना ए राजसी तप है इस दी मेनत पाट फाल ज्यादा हुंदा है तीसरा सांत की तप है ओ है परमेशर जी दा नाम जपना प्रभु दी सिफ्थ सला करनी अकाल पुरक जो त्रिगुणी अतीत है उस दा त्यान तरना उस दी सिफ्थ सला गुर्बानी द्वारा करनी नाम जपनाल गुर्बानी परनाल जन्मा जन्मात्रा दी आत्मा उत्ते लगी मैल दूर हो जान्दी है मन निर्मल होके रासनल पार ज प्रभु परमेशर जिस्दा नाम जपदे हां जिस्दी सिपत सला कर दे हां उस दे विच अपेद्टा प्रापत हो जांदी है सांत की तप कर दियां नाम बाणी दा अब्यास कर दियां मन वाशनामा वाल पज्जेगा त्रिशना जोर फड़ेगी फुर्निया दा संकल्पां दा हड आ जावेगा एनना फुर्निया तो वाशनामा दे संकल्पना तो काबरना नहीं उस समय गुरू चर्णा विच बार बार अरदास करनी है हते मान दे संकल्पां फुर्निया नाल युद करके बाहर जांदा वर्ज रहाया दी कार करनी है मुड मुड नाम जपन विच माननू लौना है आप अकणा नहीं माननू अकणा है जिमें मालक कोडे नू अरोग करन वास्ते उस दे मूँ विच मसाले नू पॉंदा है पर कोडा मसाला बार काट दूंदा है मसाले नू कोड़े दे पेट विच पेजण वास्ते कोड़े दा मालक कोड़े दे मुँच मसाला पाके अपना हाथ कोड़े दे मुँच देही रखदा है कोड़ा मसाला बार मुँच इटन दा जतन करदा है मालक मसाले नू मुड़ मुड़ अंदर नू तकदा है इस तरह कोड्या अपके मशालन अंदर लंगास करण का अरोघ हो जाता है। ऐसे तरह नखे मान मुँथ लगाना है। जिडावी एशांत की तपकरन मिच सफल हो गया। उजगा मन अरोग होके aveast ते नाम रा समुथ तर लवेगा। है उनका सब्सक्रांट सब्सक्राइब कंड़े हैं मान तुम जोच रूप है अपना मूल पुछान संगर जी अतिरी स्माप्ति कर दिया थोड़ा जा रहे गया वीजी तोड़ा पुछो कॉंटीलू करके फिर स्माप्ति करांगे इस टॉपिक भी सद्गू जी मेर करन साड़ावी मन जड़ा है बक्षिश करन सानू नाम बानी पढ़दिया इकागर चींदी दाद सद्गूजी बक्षिश करन जी अनी सेवा पर वाभी करन जी वाई गुझी का खलसा वाई गुझी की पते कर दो एंगर दो मता हुआ है